इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत इलाज के लिए भी किया जा सकता है। यह संक्रमन पैदा करने वाले बैक्टीरिया के विकास को रोखता है और संक्रमन को साफ करता है। इसे डॉक्टर द्वारा बताई गए समय तक लें और खुराक छोड़ने से बचें। यह सुनिश्चित करेगा कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और वे प्रतिरोधी नहीं बनते हैं। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गए खुराक और अवधी में लें। इस इस प्रकार यह बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकता है और संक्रमन को फैलने से रोकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नही अप्रिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।